हेलो एवरीवन, जय जिनेंद्र, this is Pooja Jain. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही स्पेशल सा पिज़्ज़ा। बहुत ज़्यादा टेस्टी होने वाला है ये पिज़्ज़ा। ये पर्युषण महापर्व के लिए स्पेशल सा पिज़्ज़ा है जो इन आठ दिनों में हम हरी सब्जियों का यूज़ बिल्कुल नहीं करते हैं, उसके लिए ये पिज़्ज़ा है। तो आप इस पिज़्ज़ा को ज़रूर बनाइए, बिना ईस्ट के, बिना चीज़ के और साथ ही बिना किसी हरी सब्जियों का यूज़ किए हुए। तो चलिए फटाफट से इसे बनाना शुरू करते हैं। उससे पहले आपको दिख ही रहा है इसके अंदर कितनी अच्छी जाली बनी हुई है। तो फटाफट से शुरू करते हैं, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और ज़्यादा से ज़्यादा इस रेसिपी को शेयर करें। तो चलिए Jain pizza बनाना शुरू करते हैं। तो इधर हम सबसे पहले पिज़्ज़ा का बेस तैयार करेंगे। उसके लिए मैंने लिया है एक छोटी कप Maida, इसमें जाएगा एक छोटी चम्मच चीनी, एक चौथाई छोटी चम्मच baking powder, एक चौथाई छोटी चम्मच baking soda, नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार और इन सभी ड्राई INGREDIENTS को एक बार अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और अब इसके साथ ही इसमें डालेंगे oregano. इन्हें आप थोड़ा सा स्प्रिंकल कर देंगे तो इसमें काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है। और इसमें डालेंगे एक चम्मच तेल या फिर इसकी जगह पे बटर भी डाल सकते हैं। ये सभी चीज़ें डालने के बाद अब हमें इसका dough तैयार करना है। उसके लिए मैं लूँगी दही। तो मैं कम से कम तीन बड़े चम्मच का दही का यूज़ करूँगी। आप एक साथ में दही ना डालें, थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और जितना हमें ज़रूरत होगी उतना ही इसमें दही का यूज़ करेंगे। जो पिज़्ज़ा के बेस का dough है उसको हमें बहुत ज़्यादा टाइट नहीं रखना है, थोड़ा गीला-गीला सा रखना है। और इसको मैंने अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है। अब किसी प्लेटफॉर्म पे इसे निकालेंगे या फिर परात में निकालें और थोड़ा सा तेल डालने के बाद इसको हमें 10 से 15 मिनट तक अच्छी तरीके से हथेलियों से और उंगलियों से मसल मसल कर इसे बिल्कुल चिकना कर लेना है। इसे आप टाइट ना रखें, इसी तरीके से थोड़ा गीला रखेंगे तो जो पिज़्ज़ा है वो काफ़ी अच्छा बनेगा। ये Jain pizza बनाने के लिए मैंने ईस्ट का यूज़ भी नहीं किया है, सिर्फ और सिर्फ हमने baking soda और baking powder का यूज़ करके बेस को बनाना है और ये बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। आप इस पिज़्ज़ा को ज़रूर ट्राई करिएगा। इधर मुझे पाँच से छः मिनट हुए हैं इसे मसलते हुए और ये थोड़ा चिकना भी होने लगा है। तो अब इस स्टेज पे हमें थोड़ा सा तेल फिर से लगाना है और पाँच से दस मिनट तक इसे हम इसी तरीके से मसलेंगे। तो पंद्रह मिनट बाद आप देखेंगे dough जो है बिल्कुल तैयार हो चुका है, चिकना भी हो चुका है। तो अब हम इसे दोबारा से उसी बॉल में थोड़ा सा तेल लगाकर कम से कम आधे घंटे के लिए किसी गर्म जगह पर रख देंगे इसको सेट होने के लिए। इसके ऊपर आप किसी गीले कपड़े को लगा दीजिए और इसको आधे घंटे के लिए किसी गर्म जगह पर रख दीजिए। तब तक हम पिज़्ज़ा की टॉपिंग के लिए पनीर तैयार कर लेंगे। उसके लिए मैंने लिया है एक बड़ी चम्मच दही। इसको बिल्कुल अच्छी तरीके से मिक्स करना है। अब हमें किसी भी ग्रीन वेजिटेबल का यूज़ नहीं करना है, इसके लिए मैंने इधर पनीर का यूज़ किया है। इसमें जाएगा एक छोटी चम्मच बेसन।
एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच garam masala powder, नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार और इन सभी चीज़ों को बिल्कुल अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब इसे बिल्कुल अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद इसमें जाएगा आधी छोटी चम्मच सरसों का तेल। इससे जो ये मैरिनेट है उसमें काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है, काफ़ी अच्छा ये लगता है। अब इसके अंदर डालेंगे ये कुछ पनीर के क्यूब्स मैंने लिए हैं, इनको अच्छी तरीके से इसमें कॉट कर देंगे। तो इन्हें अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद इधर मैंने एक पैन चढ़ाया है, इसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे और ये सभी पनीर को इसके अंदर डाल देंगे। अब एक एक पनीर को आप खुला कर दीजिए थोड़े थोड़े से गैप में और इसको कम से कम 10 मिनट के लिए इसी तरीके से आ, मसाले के साथ पकने दीजिए। आप आंच को धीमे कर दीजिए और इसको साइड में पकने दीजिए, मतलब कि जितने भी ये मसाले हैं ये पनीर के ऊपर अच्छी तरीके से लग जाएंगे। तो अभी पिज़्ज़ा टॉपिंग रेडी होती है तब तक हम pizza sauce तैयार कर लेंगे। उसके लिए मैंने ली है ये सात से आठ सूखी हरी मिर्ची, इनको मैंने भिगो के रखा था पानी में। इसमें डाला है तीन से चार काली मिर्ची और दो बड़े चम्मच लिया है tomato ketchup. अब इसमें डालेंगे एक चम्मच पानी ताकि ये बिल्कुल अच्छी तरीके से पिस जाए। तो इसे ढक्कन लगाएंगे और पिसकर तैयार कर लेंगे। तो इधर पिज़्ज़ा का सॉस जो है वो पिसकर तैयार हो चुका है। अब इसे थोड़ा सा और फ्लेवरफुल बनाने के लिए मैंने एक गैस पे पैन चढ़ाया है, इसमें डालेंगे एक चम्मच तेल और साथ ही इसमें डाल देंगे ये पिज़्ज़ा का सॉस। क्योंकि हम इसे बिना प्याज, लहसुन और टमाटर के बना रहे हैं तो इसे थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे ताकि ये जो pizza sauce है ये बिना प्याज, टमाटर और लहसुन के भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगे। तो दो मिनट तक मैंने इसे थोड़ा सा चलाया है और इसने तेल छोड़ दिया है। तो इसमें मैंने डाला है एक चौथाई छोटी चम्मच soya sauce और एक चौथाई छोटी चम्मच डाला है vinegar. इसे भी इस सॉस के साथ अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। और अब सबसे आखिर में डालेंगे बिल्कुल थोड़ा सा नमक और पिज़्ज़ा का जो सॉस है वो बिल्कुल बनकर तैयार हो चुका है। गैस को अब बंद कर देंगे और अब हम तैयारी कर लेते हैं एक क्रीमी से सॉस के बनाने की, क्योंकि हमें इसके अंदर चीज़ का यूज़ बिल्कुल नहीं करना है। तो मैंने इधर एक पैन चढ़ाया है और इसमें डाला है दो चम्मच बटर। बटर जो है मेल्ट होने लगा है। तो अब इसके अंदर डालेंगे एक बड़ी चम्मच Maida और Maida डालते ही इसे बिल्कुल फटाफट से हमें मिक्स करना है अच्छे तरीके से।
तो मैदे को आप एक से दो मिनट के लिए थोड़ा सा भून लीजिए, इसमें जैसे ही खुशबू आने लगेगी अच्छी सी तो इसके अंदर डालेंगे हम दूध। तो अब दूध को भी आपको फटाफट डालना है और इसको लगातार चलाते रहना है, रुकना नहीं है। अगर आप रुक जाएंगे तो इसके अंदर गुठलियाँ पड़ जाएगी। तो हमें बिल्कुल स्मूथ सा क्रीमी सा सॉस चाहिए, उसके लिए आप इसे फटाफट से चलाते रहिए। तो इस एक चम्मच मैदे के लिए मुझे एक छोटे कप दूध का यूज़ इसमें हो गया है। अब इसके अंदर मैंने डाला है दो चम्मच मेयोनीज़, ये मेरा होममेड मेयोनीज़ है। इसको इसके अंदर डाल के अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे, इससे इसके अंदर काफ़ी अच्छा फ्लेवर आ जाता है। अगर आपको मेरी होममेड मेयोनीज़ की रेसिपी देखनी है तो आप मुझे ज़रूर बताइए, मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। तो ये क्रीमी सा सॉस भी तैयार हो चुका है जो हम चीज़ की जगह यूज़ करने वाले हैं। इसे भी साइड में रखेंगे और जो पनीर हमने रखा था उसको चेक कर लेते हैं। तो आप देखेंगे पनीर जो है बिल्कुल अच्छी तरीके से आ, मसाले सारे इसके ऊपर चिपक चुके हैं, ये भी टॉपिंग के लिए बिल्कुल तैयार है। अब ये पिज़्ज़ा हम कढ़ाई में बनाएंगे, उसके लिए मैंने कढ़ाई में ये नमक डाला है, रेगुलर नमक, और उसके ऊपर मैंने ये एक रिंग रख दी है और एक प्लेट लगाकर इसे तेज़ आंच पे आप 10 मिनट तक प्री हीट होने दीजिए। अब इधर जो पिज़्ज़ा का बेस था वो भी अच्छे तरीके से सेट हो चुका है। आप देखेंगे ये फूला नहीं है क्योंकि हमने इसमें यीस्ट का यूज़ नहीं किया है। तो डो तैयार है। अब किसी प्लेटफॉर्म पे आप थोड़ा सा मक्के का आटा छिड़किए और उसके बाद जो हमने ये आटे को लगा के रखा था इसको हाथों से फैलाना शुरू कीजिए। जितना आप हाथों से फैला सकते हैं उतना हाथों से फैलाइए। उसके बाद आप बेलन से इसको बिल्कुल गोल गोल बेल लीजिए। थोड़ा सा बेलने के बाद मैंने एक बेकिंग ट्रे ली है और उसके अंदर मैंने इस पिज़्ज़ा को डाला है और थोड़ा मैं इसे हाथों से ही फैला रही हूँ। इसकी जगह पे आप किसी भी एल्यूमिनियम की प्लेट का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर आपने स्टील की प्लेट का यूज़ किया तो क्या होगा, वो थोड़ा सा जल जाता है, काला हो जाता है। तो इसके लिए आप किसी एल्यूमिनियम के बर्तन का यूज़ करें या फिर इस, इस तरीके की बेकिंग ट्रे का। अब मैंने इसके ऊपर ये पिज़्ज़ा का सॉस लगा दिया है। ये आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा लगा सकते हैं। और ये जो पिज़्ज़ा का साइड्स है उसको थोड़ा सा मोटा मोटा सा रखें, उससे ये पिज़्ज़ा बनने के बाद काफ़ी अच्छी शेप में आता है। तो इसके लिए आप बीच में से थोड़ा पतला रखेंगे और जो इसकी साइड से उसको थोड़ा सा मोटा। Pizza sauce लगाने के बाद जो हमने ये क्रीम तैयार की थी उसको हम लगा देंगे, यानी कि जो हमारी चीज़ है उसको हम लगा देंगे इस पर। और इसके बाद हम इसके ऊपर ये पनीर के जो क्यूब्स है उसको लगा देंगे।
तो ये पिज़्ज़ा की टॉपिंग यानी पनीर भी लगा दिया है हमने इस पर अब सबसे लास्ट में थोड़े से ये oregano हर्ब्स स्प्रिंकल करूँगी और इसके बाद जो हमारी कढ़ाई थी वो भी अच्छे तरीके से प्री हीट हो चुकी होगी तो इसको हम बेक करने के लिए रख देंगे। अब सबसे साइड में जो ये जगह है इसके ऊपर आप थोड़ा सा तेल लगा दीजिए, इससे इसके साइड में अच्छा कलर आता है। इधर जो कढ़ाई है वो बिल्कुल अच्छी तरीके से गर्म हो चुकी है, ये धुआँ सा निकल रहा है तो ये बिल्कुल परफेक्ट है। अब इसके अंदर इस पिज़्ज़ा की प्लेट को हम रख देंगे और दोबारा से इसके ऊपर वही प्लेट से इसको कवर करेंगे। और इस पिज़्ज़ा को बिल्कुल धीमी आंच पे 15 से 20 मिनट तक बेक होने के लिए छोड़ देंगे। तो अभी इस पिज़्ज़ा को बेक होते हुए 17 मिनट हो चुके हैं तो हम एक बार इसे चेक कर लेंगे और आप देखेंगे पिज़्ज़ा जो है कितना बढ़िया दिख रहा है और इसके नीचे भी काफ़ी अच्छा ब्राउन कलर आया है, ये बिल्कुल परफेक्टली सिक चुका है। तो पिज़्ज़ा बिल्कुल तैयार है, गैस को करेंगे बंद और इसे निकाल लेंगे। तो पिज़्ज़ा को जितना मोटा हमने बेल के रखा था उससे ये काफ़ी अच्छी तरीके से फूल चुका है और इसके चारों तरफ काफ़ी अच्छा कलर भी आया है और ये बिल्कुल परफेक्टली बनकर तैयार हो चुका है। मैं आपको अच्छी तरीके से दिखाती हूँ, आप देखेंगे इसके नीचे कितना अच्छी तरीके से ब्राउन कलर भी आ चुका है, बिल्कुल बिस्किटी कलर में ये सिक चुका है। अब मैं इसे आपको कट करके भी दिखाती हूँ कितना परफेक्ट तरीके से पिज़्ज़ा बना है। इस पिज़्ज़ा को बनाने के लिए ना कोई झंझट लगती है, ना ही बहुत ज़्यादा सामान की ज़रूरत होती है। आप इन आठ दिनों में या फिर दक्षलाक्षणी के टाइम में ये पिज़्ज़ा बनाकर ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगेगा। आप मार्केट वाला पिज़्ज़ा लाना भूल जाएंगे क्योंकि इस पिज़्ज़ा के अंदर कोई भी आपको कमी नहीं लगेगी। तो मैं आपको इसे दिखाती हूँ। साइड से भी इसके अंदर जो जाली है वो बिल्कुल परफेक्टली बनी हुई है और खाने में भी ये बहुत ज़्यादा टेस्टी है। आप इस पिज़्ज़ा को ज़रूर बनाकर ट्राई करिए, सबको खिलाइए और मेरे साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी है। अगर अच्छी लगी है तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर करें।